दोस्तों, अगर आपके भी चैनल पे watch time decrease हो जा रहा है, फिर कह लीजिए आपका watch time drop हो जा रहा है, घट जा रहा है, आपको वहाँ पे एलिजिबिलिटी वाले सेक्शन में watch time बढ़ने के बजाय वहाँ पे आपको घटता हुआ दिख रहा है, तो दोस्तों आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं या फिर कह लीजिए आप इसे घटने से कैसे रोक सकते हैं। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि मेरे वीडियो में कमेंट किए हुए हैं कि भैया मेरे watch time वहाँ पर घट जा रहा है, हम watch time वहाँ पर जो मेरा बढ़ता हुआ दिखना चाहिए वहाँ पर मेरा watch time घट जा रहा है, तो ऐसा क्यों हो रहा है, हम इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में हम समझते हैं कि watch time watch time यहाँ पर घट क्यों जा रहा है, या फिर कह लीजिए आपका भी चैनल है, अगर आप रेगुलर बेसिस पे काम कर रहे हैं, वीडियोज़ वगैरह अपलोड कर रहे हैं, तो उस वीडियो से आपको व्यूज़ जो मिल रहा है, उस व्यूज़ उस वीडियो से आपको जो watch time मिल रहा है वो watch time बढ़ने के बजाय वहाँ पे घट जा रहा है। तो दोस्तों ये घट क्यों रहा है, वहाँ पे ऐड होने के बजाय घट क्यों जा रहा है, चलिए आइए इस वीडियो में समझते हैं। इस वीडियो में तीन चार रीजन मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर आप इस तीन चार रीजन को अच्छे तरीके से समझ लोगे तो वहाँ पर आपको watch time घटेगा नहीं, बल्कि बल्कि ऐड होता हुआ आपको दिखेगा। तो चलिए आइए दोस्तों वीडियो को लंबा ना करते हुए समझते हैं कि किस तरह से हम अपने watch time को घटने से रोक सकते हैं और अपने एलिजिबिलिटी वाले सेक्शन में अपने वीडियो से जो watch time मिल रहा है हम उसे बढ़ता हुआ कैसे देख सकते हैं, फिर कह लीजिए कैसे बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने अपने फ़ोन का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर दिया है कि ताकि मैं आपको हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप समझा सकूँ, जो कि आप यहाँ पे साइड में देख पा रहे होंगे। दोस्तों अभी मैं आपको तीन चार रीजन बताने वाला हूँ। अगर आपका भी watch time घट जा रहा है, एलिजिबिलिटी वाले सेक्शन में वहाँ पर आपको बढ़ बढ़ने के बजाय वहाँ पर घटता हुआ दिख रहा है, तो दोस्तों आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं, फिर कह लीजिए आप इसे कैसे रोक सकते हैं कि आपका watch time घटे नहीं। चलिए मैं आपको समझाता हूँ। दोस्तों यहाँ पे चलिए उससे पहले मैं अपने फ़ोन के yt studio open कर लेता हूँ। अगर आप, आपका भी चैनल तो आप yt studio का हैंडल जरूर करते होंगे। तो yt studio को चलिए यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है। अब मैं आपको सब चीज़ स्टेप बाय स्टेप समझाता हूँ और आप इसे कैसे रोक सकते हैं ये भी मैं आपको बताने वाला हूँ। लास्ट में आपको एक ऐसा ऑप्शन या फिर कर लीजिए एक ऐसा मेथड बताने वाला हूँ, अगर आप उसे यूज करोगे तो शायद वहाँ पे अगर आप उसे बढ़िया से यूज कर लेते हैं, फिर कर लीजिए समझ लेते हैं, तो वहाँ पे आपको watch time कभी घटता हुआ नहीं दिखेगा, बल्कि आपका जो भी वीडियो से व्यूज़ आ रहा है, फिर कर लीजिए watch time आ रहा है, आपको बढ़ता हुआ दिखेगा। तो यहाँ पर क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर जैसे आप yt studio को ओपन कर लेते हैं तो आपको यहाँ पे ढेर सारा ऑप्शन देखने को मिलता है नीचे में। तो यहाँ पे एनालिटिक्स वाले ऑप्शन पे आप जैसे टच करते हैं तो यहाँ पे आपको देखिए एक व्यू का ऑप्शन दिख रहा होगा, सबसे ऊपर में आपको व्यूज़ का एक ऑप्शन दिख रहा होगा। तो दोस्तों यहाँ पे यहाँ पे आपको जो दिख रहा है 11.4 के, मतलब 11,400 आपको लास्ट 28 दिन का आपका जो भी आपके चैनल पे व्यूज़ आया है वो यहाँ पे आपको लास्ट 28 दिन का यहाँ पे आपको व्यूज़ देखने को मिल जाता है। दोस्तों अगर आप इसे स्लाइड करते हैं तो यहाँ पे आपको watch time देखने को मिल जाता है कि लास्ट 28 दिन में आपके चैनल से कितना watch time इंक्रीज हो रहा है, मतलब आपको कितना watch time मिल रहा है। आपके जो अपने आपने जो भी वीडियोस अपलोड किया है youtube पे, वो सारे वीडियोस मिला के आपको यहाँ पे watch time कितना देखने को मिल रहा है लास्ट 28 दिन में। अगर आप इसे स्लाइड करके अपने सब्सक्राइबर्स देखते हैं तो आपको यहाँ पे सब्सक्राइबर देखने को मिलता है लास्ट 28 दिन में आपको अपने चैनल पे कितने सब्सक्राइबर्स मिल रहे हैं। यहाँ पे आप इससे हैंडल कर सकते हैं, देख सकते हैं कि आपका चैनल ग्रो हो रहा है, फिर कह लीजिए ग्रोथ हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है, फिर ग्रोथ रुका हुआ है। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको चलिए watch time दिखाता हूँ। अगर आप इसे watch time पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे watch time जैसे आप क्लिक करें तो चार सौ अंठावन घंटा दिखा रहा है लास्ट अट्ठाईस दिन का। आप यहाँ पे देख सकते हैं ऊपर में watch time के नीचे पर ट्वेंटी एट डेज़ पे सेलेक्ट है। अगर आप इसे लाइफ टाइम कर देते हैं, चलिए मैं यहाँ पे आपको लाइफ टाइम करके दिखाता हूँ कि मेरे जो भी चैनल से व्यूज़ आया है, फिर कह लीजिए जो भी watch time मिला है वो कितना मिला है। चलिए मैं आपको अपना चैनल का लाइफ टाइम watch time दिखा देता हूँ। अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि मेरे चैनल पे कितना आया है तो चलिए मैं आपको यहाँ पे अभी लाइव दिखा देता हूँ। चलिए मैं अपने यहाँ पे लाइफ टाइम में लाइफ टाइम पे जैसे टच कर लेता हूँ तो देख सकते हैं कि मेरे चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर्स तो कंप्लीट हो गया है और watch time मेरे कितना कंप्लीट हुआ वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। दो हज़ार सैंतालीस घंटा मेरा watch time कंप्लीट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं दोस्तों, आप ऐसे भी अपने yt studio में जाके आप यहाँ से टच करके आप अपने watch time का एनालिटिक्स यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। दोस्तों अब यहाँ पे आप watch time जैसे ही काउंट कर लेते हैं, फिर देख लेते हैं कि मेरा जो भी आपको मिला है चार सौ अंठावन घंटा आपको लास्ट अट्ठाईस दिन का, और जो भी आपको लाइफ टाइम का watch time घंटा मिला है वो उसके हिसाब से आपको यहाँ पे अर्न वाले ऑप्शंस में, यहाँ पे आपको एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शंस में उस हिसाब से आपका watch time इंक्रीज़ हुआ है या फिर कह लीजिए डिक्रीज़ हुआ है। अगर आपको यहाँ पे डिक्रीज़ होता हुआ दिख रहा है तो दोस्तों ये कैसे हो रहा है, ये डिक्रीज़ क्यों हो रहा है, ये भी मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। बस आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ध्यान से समझिएगा। उससे पहले मैं आपको फिर से एनालिटिक्स वाले ऑप्शंस पर लेके आता हूँ और यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए आपको टॉप कंटेंट दिख रहा होगा। दोस्तों यहाँ पर टॉप कंटेंट में आपका जो भी अपने चैनल पे वीडियोस वगैरह अपलोड किए हैं, उस चैनल पे जो भी आपका वीडियोस वायरल हुआ है, उस वायरल वीडियो से जो भी आपको सब्सक्राइबर से कह लीजिए व्यूज़ या व्यूज़ मिल रहे हैं, तो जो भी आपको व्यूज़ मिल रहे हैं उस व्यूज़ से जितना भी आपको watch time count हो रहा है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो आप यहाँ से इसे चेक कर सकते हैं। अब चलिए अर्न वाले ऑप्शंस में आपको लेके चलता हूँ और जो भी आपने अर्न वाले ऑप्शंस में आपने एलिजिबिलिटी के तौर पर जो भी अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया कंप्लीट किया है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे मेरा 2000 से एबव watch time दिखा रहा था और यहाँ पे मेरा 1831 घंटा दिखा रहा है। अब दोस्तों यहाँ पे मैं आपको तीन चार रीजंस पहले मैं आपको बता देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने watch time को इंक्रीज़ कर सकते हैं या फिर कह लीजिए आप अपने watch time को घटने से कैसे रोक सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूँ तीन चार रीजंस को आप समझिए। सबसे पहला रीजन है दोस्तों कि आप अपने चैनल पे जब भी काम करते हैं, वीडियोस वगैरह अपलोड करते हैं, तो वहाँ पे क्या करते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि चैनल में काम तो कर रहे हैं लेकिन बेवकूफ़ की तरह काम कर रहे हैं। वो क्या करते हैं, जब भी अपने वीडियो को अपलोड करते हैं तो वो प्राइवेट में अपलोड कर देते हैं। दोस्तों अगर आप अपने वीडियो को प्राइवेट में अपलोड कर दीजिएगा तो वहाँ पे आपका ना वीडियो में व्यूज़ आएगा और ना ही उस वीडियो से आपको watch time मिलेगा, ना ही व्यूज़ आएगा और ना ही उस वीडियो से आपको watch time इंक्रीज़ होगा। अब चलिए मैं आपको दूसरा रीजन बताता हूँ। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि बहुत से तेज़ लोग हैं कि अपने चैनल पे जल्दी से एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा का watch time क्राइटेरिया कंप्लीट करके youtube चैनल से पैसे कमाना चाहते हैं।
बस यही जल्दीबाजी के चक्कर में आप लोग अपने चैनल पे गलती कर बैठते हैं। दोस्तों यहाँ पे अगर आप जल्दी चाह रहे हो कि मेरे चैनल पे एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार watch time complete हो जाए, तो ऐसे में क्या करते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं कि कॉल करके, फ़ोन करके, बहुत से ऐसे फ्रॉड लोग हैं जो कि वो क्या करते हैं, पैसे से अपने watch time और सब्सक्राइबर्स को ख़रीद लेते हैं। मतलब उनको बताया जाता है कि इतने पैसे में इतने सब्सक्राइबर्स और इतने पैसे में इतने watch time मिलते हैं, और वो क्या करते हैं, अपने चैनल को जल्दी से मोनेटाइज करने के लिए और चैनल से पैसे कमाने के लिए, अपने चैनल चैनल को ग्रो करने के लिए वो पैसे से पैसे देकर अपने चैनल को watch time और सब या फिर कह लीजिए सब्सक्राइबर्स बढ़वा लेते हैं, watch time बढ़वा लेते हैं। लेकिन अगर आप इस तरह का watch time और सब्सक्राइबर्स ले रहे हैं तो आगे चल के चैनल आपका डीमोनेटाइज हो जाएगा या फिर कह लीजिए डीएक्टिवेट डीएक्टिवेट हो जाएगा या फिर कॉपीराइट क्लेम या फिर किसी भी कारण से आपका चैनल को डिसमिस कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये भी दूसरा कारण है। चलिए मैं आपको तीसरा बताता हूँ। यहाँ पे बहुत से ऐसे लोग हैं जो लाइव स्ट्रीम करते हैं। अगर आप लाइव स्ट्रीम कर रहे हैं और लाइव स्ट्रीम में आपको जो भी व्यूअर्स, आपके जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं, जो भी व्यूअर्स देख रहे हैं, जितना देर देख रहे हैं, वहाँ से आपको watch time इंक्रीज हो रहा है, मिल रहा है। लेकिन क्या करते हैं, जब उन्हें अपलोड करना रहता है वो लाइव वाला वीडियो, तो वो क्या करते हैं, वहाँ से उस लाइव वाला वीडियो को प्राइवेट कर देते हैं। अब जैसे आप प्राइवेट करते हैं तो जो भी आपको watch time मिला है वो watch time बढ़ने के बजाय आपको वहाँ watch time पर घट जाएगा। वो watch time आपको एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शन में बढ़ने के बजाय वो watch time घट जाएगा जब आप वो लाइव वाला वीडियो को प्राइवेट कर दोगे। अब चलिए मैं चौथा रीज़न बताता हूँ दोस्तों। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि अपने वीडियो को अपलोड कर देते हैं, जब उनके वीडियो में कोई ऐसा वीडियो होता है कि जो व्यूज़ नहीं आता है तो वो वीडियो को कुछ दिन देख लेते हैं, वीडियो को बूस्ट वगैरह करके देख लेते हैं, अगर वीडियो में तब पर भी व्यूज़ नहीं आता है तो वो वीडियो को वहाँ से डिलीट कर देते हैं। दोस्तों यहीं पे सबसे बड़ा गलती कर देते हैं, अगर आप अपनी वीडियो को डिलीट कर देंगे, गलत कर दोगे और उस वीडियो से जो भी आपको दो चार पाँच घंटा छः घंटा जो भी आपको मिला है watch time, वो भी वो आपका वहाँ से watch time और उस वीडियो से जो भी सब्सक्राइबर्स मिला है वहाँ से आपका वहाँ से माइनस हो जाता है। तो आप यहाँ तक तो समझ गए होंगे दोस्तों। अब चलिए मैं आपको एक खास बात बता देना चाहता हूँ। अब यहाँ पे लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन में आपको चार हज़ार watch time और एक हज़ार सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करना होता है। youtube का क्राइटेरिया है कि अगर आप एक हज़ार सब्सक्राइबर और चार हज़ार घंटा का watch time criteria complete करते हैं तो आपका चैनल को मोनेटाइज कर दिया जाता है। तो यहाँ पे क्या करना था दोस्तों, अगर आप अपने चैनल पे काम कर रहे हैं, वीडियोस वगैरह अपलोड कर रहे हैं और कोई ऐसा वीडियो जो वायरल हो गया है, मान लीजिए एक दो वीडियो ऐसा है जो कि वायरल हो गया है और एक दो वीडियो एक दो वीडियो ऐसा है कि वायरल नहीं भी हुआ, मतलब बहुत से ऐसे वीडियो जो वायरल नहीं हुआ और एक दो वीडियो वायरल हो गया है। अब यहाँ पे क्या करना है दोस्तों, लास्ट आपको तीन सौ पैंसठ दिन को पकड़ के चलना है। लास्ट तीन सौ पैंसठ दिन में आपको चार हज़ार watch time कंप्लीट करना होता है। बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका वीडियो वायरल हो गया है, वो वीडियो जब वायरल हो गया है, सेवन एट मंथ हो गया है और वो वीडियो से जो भी उनको watch time मिल रहा है वो एलिजिबिलिटी वाले ऑप्शंस में बढ़ता हुआ दिख रहा है, लेकिन जैसे वो तीन सौ पैंसठ दिन क्रॉस करता है, जितना watch time वो इंक्रीज हुआ था दोस्तों, वहाँ से वो watch time माइनस होता हुआ चलता है, माइनस होता हुआ दिखता है।
तो दोस्तों अगर आपको लास्ट 365 दिन में अगर watch time चाहिए तो आपको लास्ट 365 दिन में आपको वीडियो को वायरल करके वहाँ पे watch time इंक्रीज करना होता है। अगर आप लास्ट 365 दिन क्रॉस कर गए हैं तो वो वीडियो से जो भी आपको watch time इंक्रीज हुआ था, मान लीजिए 10 घंटा 12 घंटा, इस तरह से करके जो भी आपको वहाँ पे watch time इंक्रीज होता हुआ दिख रहा था, वो watch time वहाँ से फिर माइनस होता हुआ दिखेगा लास्ट 365 दिन के बाद। अगर लास्ट 365 दिन के अंदर कर लेते हैं तो watch time वहाँ पे इंक्रीज हो जाता है और वहाँ पे आपका चैनल का क्राइटेरिया कंप्लीट हो जाता है। इतना करने के बाद भी आपके चैनल पे watch time इंक्रीज नहीं होता हुआ नहीं दिख रहा है, मतलब आप अपने चैनल पे बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आपके चैनल पे यहाँ पे व्यूज़ इंक्रीज नहीं हो रहा है, तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना होगा, आप अपने yt studio को एक बार अनइंस्टॉल कर लीजिएगा और फिर से आप प्ले स्टोर या फिर कर लीजिए ऐप स्टोर में जाके वहाँ से अपने yt studio को फिर से इंस्टॉल कर लीजिएगा, मतलब अपने ऐप को रिफ्रेश कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपने अपने आईडी या फिर जो भी ईमेल आईडी से आप लॉगिन किए हैं उसे लॉगिन कर लीजिएगा। उसके बाद आप अपने चैनल पे वीडियोस वगैरह अपलोड करके देखिएगा, आपका वहाँ पे watch time इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। 100% वहाँ पे आपका watch time इंक्रीज होता हुआ दिखेगा। तो दोस्तों इस वीडियो में आपको कंप्लीट बता दिया कि आप अपना watch time कैसे इंक्रीज करते हुआ देख सकते हैं। फिर तो I hope दोस्तों आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। कोई भी सवाल हो तो कमेंट में कमेंट कर दीजिएगा। मिलता हूँ यार फिर एक अगले नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।